हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel MKI Game Love में। तो देर नहीं करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज तीन बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें और वन बाय वन हम उन सब चीज़ों को देखेंगे। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो ये रेड बटन है इसको दबाएं, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा देना ताकि ये सारी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला मैं आपको बताने वाला हूँ वो है Texture Pack. हाँ, मैंने Texture Pack डाला, इसमें एक बहुत अच्छा सा Texture Pack ढूंढा है मैंने और इससे जो क्वालिटी आई है वो तो है क्या कहना। तो मैं वन बाय वन आपको दिखाता हूँ धीरे धीरे कि क्या क्या यहाँ पर चेंजेस आए हैं इस Texture Pack लगाने से। तो अलग अलग ट्री के अलग अलग वेरिएंट है, जैसे ये वाला है, एक वेरिएंट ये है, दूसरा है हमारा ये, देखो कितना प्यारा लग रहा है ये ट्री पूरा। और उसके बाद हम चलते हैं ग्रास, तो ये देखो ग्रास, आगे चलते आगे, ओ नहीं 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 नहीं, ऊपर आओ ऊपर आओ, आ गया, सही आ गया, ठीक है। तो आप देखो डर्ट, डर्ट की क्वालिटी देखो आप कितनी प्यारी लग रही है और कितनी रियलिस्टिक लग रही है। ये डर्ट है और ये है हमारा स्टोन, स्टोन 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 हम देखते हैं थोड़ा पास से, ये रहा स्टोन, हम इधर पास से देखेंगे थोड़ा, ठीक है। ये तो ज़्यादा पास हो गया, आए गिर, बच गया बच गया बच गया। तो अभी हम चल रहे हैं। <clears throat> तो देखो ये है स्टोन, कितना रियलिस्टिक है स्टोन, स्टोन बहुत रियलिस्टिक है सच में। उसके बाद हम चलते हैं और देखते हैं ये ग्रास कितना प्यारा लग रहा है, ठीक है। तो ये Texture Pack है और इस Texture Pack का नाम है, यहाँ पे चलते हैं हम और दिखाता हूँ मैं आपको मॉडर्न आर्क रियलिज्म। और ये कहाँ से मिलता है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देखो यहाँ पर ये 512 है ना, ऐसे ही आपको वहाँ पर अलग अलग मिल जाएगा, इंटू सिक्सटी फोर मिल जाएगा, इंटू टू एट्टी नहीं, इंटू वन ट्वेंटी एट मिल जाएगा, फिर टू फिफ्टी सिक्स मिल जाएगा और फाइव वन टू मिल जाएगा। तो मेरा वन मतलब five one two into five one two झेल रहा था, इसलिए मैंने ये वाला डाल लिया। और अगर आपके पास अच्छी ग्राफिक हो तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो आप मॉडर्न आर्क यूज़ कर सकते हैं, आर टी एक्स यूज़ कर सकते हैं, इनकी ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपके पास भी मेरे जैसा थोड़ा बहुत है अच्छा, तो फिर आप ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। तो देखो ये लंबी वाली ग्रास है और साथ में ये ट्री, और इस पे ये जो पत्ते हैं मुझे लगता है पीपल के पेड़ के पत्ते हैं, देखो ना वैसे ही लग रहे हैं बिल्कुल।
ठीक है, और आगे चलते हैं, हम आगे चलते हैं। तो अभी ना मैं आपको बताता हूँ और क्या है जो अभी हम स्टोन देखते हैं और बहुत सारी चीज़ें देखते हैं इस Texture Pack से रिलेटेड। तो सबसे पहले देखते हैं हम वुड। ठीक है, तो ये एक तरह का वुड है, ऐसे अलग-अलग तरीके के वुड हैं। ठीक है, ये वुड हो गया। उसके बाद आप ये देखो, ये कोबाल्ट स्टोन है, ये ग्रेवल है, और ये है ओ रो हो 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 ओ हो भाई साहब, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। क्रीपर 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 खा गए हैं। एक मियाओं को साथ रखो, चल बेटा। ठीक है, तो ये पहला था। और अभी हम चलते हुए तो बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर ना ऐसा कुछ खास था नहीं। तो ये है हमारा कोबाल्ट स्टोन, ये है हमारी ग्रेवल, और ये है आई थिंक ये क्या है, आ, ये क्या है, ये क्या हो सकता है? तो मुझे लगता है ये सैंडस्टोन हो सकता है। नहीं, सैंडस्टोन तो नहीं है, स्मूथ स्टोन भी नहीं है, तो फिर ये क्या है? ये एंड साइड है या फिर ऐसे ही कुछ है, कुछ ना कुछ तो है ये। चलो उसको देखेंगे बाद में। अब तो अभी आगे चलते हैं हम और देखते हैं एक हमारे जो ये वीट फार्म है। ये देखो वीट कितना प्यारा, पहले ये देखो ये दूसरे टाइप के प्लैंक है, और मुझे अभी कंफ्यूजन है इन सब नामों में, धीरे धीरे आइडिया हो जाएगा कि कौन सा कैसा है। तो ये रहे हमारे वीट, और देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये। इतने प्यारे तो नहीं मान सकते, बट हाँ लग रहे हैं यार, सच में लग रहे हैं। दूसरा ना मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, इन सबको तोड़ देते हैं हम, थोड़ा सा आसपास का तोड़ देते हैं। उसके बाद आप ये नीचे की ज़मीन देखो कितनी रियलिस्टिक है यार। और साथ में ना आ, ये देखो जब उसके ऊपर धूप पड़ती है ना तो वो ऐसा लगता है वो पानी का रिफ्लेक्शन होता है ना कीचड़ का, बिल्कुल सेम है। तो इतना सही है ना ये, ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी है। तो चलिए अभी इधर का हो गया, ये भी प्लैंक है एक टाइप के, तो ये हैं और बहुत सारी चीज़ें। अब, अब मैं दिखाता हूँ आपको सेकंड चीज़, और ये फर्स्ट वाली चीज़ तो दिखती रहेगी आगे जाके, सेकंड चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग है। तो सेकंड चीज़ क्या है कि मैं, आपने देखा होगा मेरी पहली वाली वीडियोस में कि वहाँ पर ना जो लाइट है वो बहुत ही येलोइश कलर की थी, इतना सर दुखता था। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, सॉरी। तो ये देखो, ये हमारे ना रेडस्टोन लैंप है। हाँ, ये सारे रेडस्टोन लैंप है, और इन पे जब वो ये देखो धूप है ना, जब निकलते साइड से तो वो धूप का रिफ्लेक्शन भी आता है, कांच जैसा लगता है। ठीक है, तो मैं बता रहा था आपको कि जब वो पूरा है ना येलोइश कलर का और इतना भद्दा दिख रहा था, तो अभी ना ये देखो सारी चीज़ चेंज हो चुकी है, अब हर लाइट वाइट है, कितना अच्छा लग रहा है अब। वो येलोइश कलर से तो बहुत ही बहुत ज़्यादा ये अच्छा लग रहा है सच में। वो तो इतना गंदा लग रहा था पूरा ऑरेंज ऑरेंज, पूरा घर ऑरेंज, और आप देखो ये लाइट वाइट लाइट कितनी अच्छी लग रही है। अभी रात होने दो, उसके बाद आपको और अच्छा लगेगा देखने में। तो अब भी ना मैं आपको और टेक्सचर के बारे में बताता हूँ। तो ये हमारा वूल कारपेट है और ये कुछ ऐसा लग रहा है, साथ में ये हमारे सैंडस्टोन है, तो ये ऐसे लग रहे हैं। और उसके बाद ये देखो वॉल है, कट स्टोन है ये, कट स्टोन।
ठीक है। और उसके बाद और क्या है, हाँ उसके बाद मैंने एक चीज़ करी थी, मैं आपको बताता हूँ। उसमें ये देखो, ये ये मैंने एक्सटेंड कर लिया है और ये सारा बीच में रखकर और नीचे कर दिया है, साथ में ये स्टेयर जैसा बना दिया। मेरे पास जगह की बहुत कमी हो रही थी क्योंकि सामान ना अब धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, तो मैंने क्या किया है, ये वाला पूरा एरिया हटा दिया है और हमारा जो ये गेट है ना, ये कुछ ऐसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ कि कैसे ना ये लाइट जो है येलो से white करी जाती है। वैसे आपको इसके ढेर सारे वीडियोस मिल जाएंगे, उसमें बताएंगे आपको कि ऐसे करो ऐसे करो, बट मैंने वो सारी चीज़ करके देखा और वो एक भी सक्सेस नहीं हुई। ट्रस्ट मी, एक भी सक्सेस नहीं हुई मेरे लिए तो। और ये स्यूज का ही था, उसने बताया मेरे को कि ऐसा ऐसा करना है, बट नहीं, वो सब चीज़ें ना मेरे को इसमें लगा ही नहीं, पता नहीं क्यों नहीं लगा, बट लगा नहीं। तो मैं आपको मेरे शेडर्स बताता हूँ कौन सा है मेरा शेडर। यहाँ है शेडर, ये देखो आप, सीयूज रिन्यूड है और ये वाला मतलब इससे रिलेटेड जो भी हैं वो उसमें सब सेम होना चाहिए, कायदे की बात तो वो है, बट नहीं हुआ। तो मैंने ना अपना खुद का दिमाग चलाया और मैंने एक बहुत प्यारी जुगाड़ करी, तो मैं आपको बताता हूँ कि वो कैसे करना है। तो चलिए बाहर चलते हैं इस गेम से। तो फ्रेंड्स मैं बताने वाला हूँ आपको कि कैसे उस लाइट का टेम्परेचर कम कर सकते हैं और उसका तरीका है ना, जैसे आपको वीडियो में बहुत सारे अलग अलग दिख रहे हैं, जब आप यूट्यूब पे उन वीडियोस को देखेंगे तो वो कुछ अलग चीज़ बता रहे हैं, उससे भी होता है, बट मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ। मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई कर लिया, अलग अलग जगह जाके देखा, बट ऐसा नहीं हुआ। तो मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कैसे करा और वो ट्रिक बहुत अच्छी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, तो आपको सबसे पहले जाना है क्रोम पर। तो ये रहा क्रोम, और क्रोम खुलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है Notepad++, ठीक है, और इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर ये डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, इसको क्लिक करने के बाद ये सेकंड वाला आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है इसलिए मुझे वापस से डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये रहा मेरा नोटपैड, और अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर टाइप करना है रन, और रन पे आपको लिखना है परसेंटेज ऐप डाटा परसेंटेज। ये है जगह जिससे हम Minecraft तक जा सकते हैं। तो देखिए ये Minecraft का फोल्डर है, इसको क्लिक कर देना है और नीचे आपको जाना है शेडर पे। तो ये रहा आपका शेडर, और शेडर पे जाकर आपको इसको है ना एक्सट्रैक्ट नहीं करना है, आपको डायरेक्ट इसे ओपन करना है। ध्यान रखें इसको ओपन करने से पहले आपका गेम चालू ना हो, और अगर गेम चालू भी हो तो उसमें वो शेडर पैक ना डला हो, क्योंकि फिर ना वो सेव नहीं होगी फाइल। तो ये शेडर ऑन कर लिया। इसमें आप देख रहे हैं ये ये ऐसे आ रहे हैं जो notepad plus plus V S H वाला, इसमें आपको सेकंड पे जाना है, ठीक है। सेकंड पे जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको नीचे तक जाना है। तो आपको ढूंढना है टॉर्च लाइट से रिलेटेड।
तो ये देखिए मैं ढूंढ रहा हूँ, आपको अलग जगह भी मिल सकता है। तो देखिए ये टॉर्च लाइट कलर मिल जाएगा। ये आपको दूसरी वीडियो में भी ऐसा ही बता रहे हैं, मैं वो चीज़ नहीं बता रहा हूँ। तो वो क्या बोलते हैं कि यहाँ पर जब आप चेंजेस करेंगे तो यहाँ से आपका ना लाइट वो चेंजेस हो जाएगा। बट मैंने ऐसा ट्राई करा तो नहीं हुआ, तो मैंने एक बहुत अच्छा अल्टरनेट ढूंढ लिया। तो देखो आपको नीचे दिखेगा टॉर्च लाइट कलर टेम्परेचर, तो इसमें देखो ये 200 है और 2300 है, 2500 ऐसे है, ठीक है। और तो अभी ना मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आपको क्या करना है, इनमें से कोई सा भी आप चेंज कर सकते हो एक। तो इससे क्या है, आपको अगर वापस से येलो लाइट चाहिए तो आप वापस से कर सकते हैं, या फिर आप इन सब में ना अलग-अलग कलर ऐड कर सकते हैं। तो देखो अब मैंने कर रखा है यहाँ पे 255, 255 और 255। 255 क्या है कि ये ना आरजीबी है, मतलब रेड ब्लू और ग्रीन है। तो आरजीबी तीनों मिलाकर ना वाइट कलर प्रोड्यूस करता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे तीनों ही फुल कर दिए हैं, तो इससे वाइट हो गया। ये आप कैसे पता करेंगे, तो देखो आपको क्रोम पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है आरजीबी कलर कोड। तो ये जैसे आरजीबी कलर कोड लिखेंगे तो यहाँ पर ये आ जाएगा चार्ट। तो इस चार्ट में ना आपको सारे कलर्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने वाइट लिया तो यहाँ 255, 255 और 255 आया। अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग होता है। देखिए अलग-अलग कलर करेंगे तो अलग-अलग चेंजेस हो जाएंगे। तो आपको जो कलर चाहिए ना आप वो वाला कलर यहाँ पर ढूंढें और उसके बाद ये जो कोड्स हैं ये आप डाल दें इनमें से किसी एक में, और अलग-अलग भी आप डाल सकते हैं। जैसे मैंने अभी वाइट डाल रखा है, अभी मैं एक और डाल लेता हूँ। तो मैं देखता हूँ कोई और कलर, तो मैं देखता हूँ हल्का सा ब्लू कलर, ठीक है। और यहाँ पर ये जो कोड है 13 2 4 224 255, तो ये हम इसमें डालेंगे नेक्स्ट वाले में। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि मैं जाता हूँ इसी शेडर पैक वाले इस Notepad में और यहाँ पर मैं डाल दूंगा ये चीज़ें। तो मैं ना ये सेकंड वाला चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ। अगर आप ऐसे करेंगे ना तो ये पूरा ग्रीन हो जाएगा, यानी कि ये सारे चेंजेस हो जाएंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि ये ग्रीन ना होना चाहिए। तो आप ना बैक कर सकते हैं ऐसे, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 13 और उसके बाद मैं लिख देता हूँ 224 और साथ में मैं लिख देता हूँ 255, ठीक है। तो अब ये वाला जो मैंने चेंज किया है तो ये मैंने चेंज किया है 2300 पे। तो 2300 पे हमारा ये चेंजेस होंगे, तो है ना हमें पता रहेगा कौन से पे क्या करना है। तो चलिए अभी इसको सेव कर देते हैं हम। ये सेव हो गया है और सेव होने के बाद हमें क्या करना है, इसको बैक करना है। जैसे ही काटेंगे ना यहाँ एक ऑप्शन आएगा ये वाला, तो ये यस कर देना। इससे क्या होगा कि वो मॉडिफाइड हो जाएगा, ठीक है। अभी इसको काट देते हैं हम सब कुछ और हम ना यहाँ पर अपना गेम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड आ चुके हैं हम गेम में और अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इस लाइट का कलर चेंज करना है। तो देखिए अभी ये वाइट कलर है ना, तो आपको क्या करना है, स्केप का बटन दबा के और आपके शेडर्स पे जाना है। तो ये रहे मेरे शेडर, और शेडर पे आपको नीचे जाना है और शेडर ऑप्शंस पे जाना है। फिर उसके बाद आपको देखना है ये लाइटिंग एंड शेडो ऑप्शन आ जाएगा। तो शेडो ऑप्शन में आपको ना यहाँ पर ये देखिए टॉर्च लाइट कलर टेम्परेचर दिख रहा है, यहाँ पर 200 यानी ये वाइट वाला हो रहा है अभी, ठीक है। तो अभी मैं डन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये पूरा वाइट कलर है, ठीक है। अभी ना मैंने एक और ऐड कर रखा है, तो मैं आपको वो वाला दिखाता हूँ कैसे चेंज करना है। तो ये शेडर ऑप्शन गए, लाइट ऑप्शन गए और यहाँ पर मैं ये कर देता हूँ, डन करूँगा तो देखिए ये कलर पूरा चेंज हो चुका है। अब देखो ये पूरा ब्लू ब्लू हो चुका है। जो कलर आप चाहते हैं ना वहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। अब देखिए ये पूरा ब्लू हो चुका है और इतना गंदा लग रहा है। आ, मैं ना ये चेंज कर देता हूँ, नहीं तो देखिए ये पूरा ब्लू ब्लू हो रहा है और सारे कलर भी चेंज होने लग जाएंगे क्योंकि रेड कलर ब्लू के साथ मिलके ब्लैक और ऐसा डार्क जैसा दिख रहा है, तो ये सारी चीज़ें चेंजेस हो जाएंगे। तो फ्रेंड ऐसे करते हैं जो कलर चेंजेस हैं वो। तो फ्रेंड कैसा लगा आपको ये तरीका है ना, बहुत जल्दी और इसमें बहुत मतलब बहुत ईजी है ये काम करना और वाइट कलर की आपकी सारी लाइटें हो जाएंगे। तो अभी हम चलते हैं हमारे दूसरे इलाके में और वहाँ देखते हैं कि अभी जो ये हमने जो Texture Pack डाला इसकी वजह से वहाँ की जो क्वालिटी है वो कैसी हो गई है। देखिए गेट ऐसा लग रहा है और अभी हम चलते हैं दूसरी तरफ। तो इस लाइटिंग इफेक्ट का एक बहुत अच्छी खासियत जो मुझे लगी है कि वो वहाँ पर तो वाइट ही है बट ये यहाँ पर ना ये येलोइश है, ये सबसे अच्छा लगा मुझे। यहाँ पूरा वाइट हो जाता ना तो वो फीलिंग्स नहीं आती क्योंकि यहाँ पे पहले से ही रेड रहता है, तो यहाँ पर पूरा येलो है, तो ये चीज़ मेरे को बहुत सही लगी है। तो फ्रेंड हम चलते हैं अभी ना इस साइड ओशन मॉन्यूमेंट की तरफ चलते हैं, सबसे पहले वहाँ देखते हैं और इसके बीच में आप ये देखो। <laughs> तो चलिए आगे चलते हैं। और हाँ ये हमारा बेडरॉक है, तो बेडरॉक कैसा लग रहा है, कुछ अजीब सा लग रहा है। बेडरॉक इसमें सही नहीं दिया, कुछ और हटके देना था, ये तो बहुत ही कॉमन सा लग रहा है। तो चलिए अभी हम चलते हैं हमारे ओशन मॉन्यूमेंट की तरफ। तो फ्रेंड आ चुके हैं हम इस साइड और यहाँ पर ना देखिए इसमें कोई चेंजेस नहीं है, इसमें ना कुछ कुछ ब्लॉक्स में चेंजेस नहीं है, बाकी सारी चीज़ में चेंजेस है। जैसे देखिए ये है सैंड हमारी और ये है हमारे स्टोन और मतलब हमारे वो सैंडस्टोन है। और उसके बाद देखिए टॉर्च में तो कोई फ़र्क नहीं दिख रहा है, वाटर में भी नहीं दिख रहा है, इधर साइड तो कोई चेंजेस नहीं है। बट हाँ एक चीज़ कितनी प्यारी लग रही है, वो जो सूरज की रोशनी है वो यहाँ पर जाकर, और ये देखिए कैसा लग रहा है ऑब्सीडियन, कितना प्यारा लग रहा है, है ना। ये चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी इसमें। और साथ में ये हमारे चेंज हो चुके हैं। और फाइनल एक और जगह चलते हैं। तो फ्रेंड हम आ चुके हैं हमारे टेराकोटा लैंड में और अभी रात हो रही है तो यार क्रीपर से तो डर लगता है, तो जल्दी से मैं सो जाता हूँ और सुबह का इंतज़ार करता हूँ। और उसके बाद हम थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे। और ये गड्ढा नहीं है एक्चुअली, क्या है ये मॉड है ना, तो ये मॉड दिखता नहीं है यहाँ पर क्लियर, और इसके नीचे की चीज़ें दिखती है, तो अभी उसको मेरे को लगाना है। और अभी मैं सोने जा रहा हूँ सुबह उठकर, और फिर हम थोड़ा सा यहाँ आसपास घूमेंगे। तो फ्रेंड पहले तो हम ये देख लेते हैं, ये हमारी क्राफ्टिंग टेबल है और इस पर देखिए कैसी लग रही है, <laughs> कुछ अच्छी सी ही लग रही है। और दूसरी चीज़ ना, हाँ आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दिखानी है इसमें, तो अभी तो नहीं, अभी यहाँ पर तो नहीं, बट मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी हम यहीं पे घूमते हैं और देखते हैं, तो यहाँ पर ना इतना कोई चेंजेस नहीं है, बस एक ये है, ये ड्रिफ्ट वुड है और ये देखिए इसमें थोड़ा सा चेंजेस लग रहा है मुझे। उसके बाद ना यहाँ पर ना जो रेड सैंड है वो पिंक हो चुकी है। तो ये देखिए रेड सैंड ना पूरी पिंक दिख रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा ये रेड सैंड थी तो इसको इनने ये ऐसा पिंक क्यों बना दिया है। बट एनीवेज अच्छी लग रही है, बुरी नहीं लग रही है। तो ये सब चीज़ें फ़िलहाल यहाँ की है। और पानी में भी चेंजेस किए हैं क्या इनने? नहीं किए, पानी में चेंजेस नहीं है। और साथ में इधर कुछ भी स्पेशल नहीं है, नहीं है। तो ये था हमारा Texture Pack. और जो फाइनल चीज़ है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ, वो ना एक मोड है। तो बार-बार मैं ना याद करता हूँ और एंड में भूल जाता हूँ आपको दिखाना, तो आज फाइनली मैं वो आपको दिखाऊंगा। स्पेशली कि है ना एक मैंने मोड डाला है और वो इतना इंटरेस्टिंग है और उसका नाम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी मैं ना वहाँ पर जाता हूँ, पहले अपने वाले ही जगह पर जाता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि उस मोड में ऐसा इंटरेस्टिंग क्या है। तो फ्रेंड आ चुके हैं हम हमारे लैंड पे और जो तीसरा मैं जो आपको बताने वाला था ना वो मैं आपको लेकर चलता हूँ, फिर मैं आपको वहीं पर बताऊँगा कि क्या है वो। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास जो ये कचरा है उन सबको यहाँ डाल देते हैं, ये ग्लासेस भी डाल देते हैं और कुछ बच रहा है कि नहीं, और यहाँ से ले लेते हैं हम एंडर पर्ल्स, ठीक है। और अब हम चलते हैं वहाँ पर जहाँ मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ। और पहले उसके पहले मैं थोड़े से रॉकेट्स रख लेता हूँ क्योंकि इसकी बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। चलिए तो चलते हैं। तो मैंने ना मुझे जाना पड़ेगा बी हाइव की तरफ। तो बी हाइव मैंने यहीं कहीं देखा था और अगर वो मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं मिलता है तो फिर मुझे पता है एक जगह वहाँ पर तो मिलेगा ही सही। तो चलो इसको फेंकते हैं पहले। चलो यहाँ आ गए ना। अब यहीं कहीं मैंने एक बी हाइव देखा था, तो वो बिना Texture Pack के देखा था। अभी ये Texture Pack लग गए तो पता नहीं दिखेगा कि नहीं दिखेगा, तो चलो ढूंढते हैं उसको। और यहीं कहीं पर था वो, इन्हीं किसी ट्रीज़ में देखा था शायद से मैंने, या फिर कहीं और देखा होगा। चलो तो ढूंढते हैं, सबसे पहले तो ढूंढते हैं, यहीं पर ढूंढना पड़ेगा। तो इधर नीचे नहीं है, इधर नहीं है, ऊपर नहीं है, सबसे ऊपर भी नहीं है। और ये तो मेरे हाथ के लगे हुए हैं तो यहाँ पे तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर एक तो ये पूरा ढका हुआ है ना, तो पता नहीं चलती आधी चीज़ें। ये तो मेरे हाथ के हैं सारे, ये वाला भी मेरे ही हाथ का है, मतलब मैंने लगाए थे ट्रीज़। और अभी ना मैं उस साइड और देख लेता हूँ, अगर नहीं मिलता है तो फिर हम चलते हैं एक जगह पर। तो अभी इधर देखते हैं हम, यहाँ पर कहीं है क्या? अरे यार ये कटे हुए ट्री छोड़ दिए मैंने। पर एक चीज़ देखो आप, Texture Pack से कैसा लग रहा है ये, इसके बीच का हिस्सा कितना सही लग रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर मुझे वो मिलेगा ऐसा। अगर वो मुझे बाद में मिलेगा ना तो मैं ज़रूर, अरे यार मैंने यहीं कहीं देखा था उसको, यहीं कहीं पास में, और मैं सोच रहा था मैंने कि यार इतनी मेहनत कर, रुको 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 रुको, नहीं है। तो मैंने देखा, मैंने कहा यार इतनी मेहनत करी मैंने, इतनी दूर गया मैं एक बीहाइव ढूंढने और वो यहीं था, ऐसा मैंने उस टाइम पे सोचा था। बट वो मेरे को दिख नहीं रहा है बिकॉज ये Texture Pack है इसकी वजह से शायद से। तो, तो अभी ना ये लास्ट के देखता हूँ मैं, हाँ मुझे नहीं मिल रहा, मुझे नहीं मिल रहा है। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, जहाँ पर इसकी जगह है वहीं पर चलते हैं। और आप ये मोड और बताना था मेरे को कि ये भी मोड बहुत पुराना है और ये कार्ड्स हैं, इसके ऊपर आप पीछे बैठ भी सकते हैं, ये देखो, और ये ऐसे लगोगे आप बैठ के, और इसको हॉर्स में अटैच कर सकते हैं। और साथ में ना आ, मैं उतर जाऊँ, हाँ उतर गया, अरे नहीं उतरा, उतर गया। तो साथ में ना आप उसको लेके घूम भी सकते हैं। और मैं जाता हूँ हमारे जो गार्डन एरिया है ना, जहाँ पर ढेर सारे फ्लावर्स मिले थे, उस जगह पर वो बी हाइव है, वहाँ चलते हैं हम। तो फ्रेंड हम आ चुके हैं यहाँ पर और सबसे पहले आपको दिखाता हूँ मैं फ्लावर, ये वाला फ्लावर देखो, इनने कुछ नहीं करा है इस Texture Pack में, सिंपली ना उनने बस इसको थोड़ा सा थ्री डी बना दिया है और इससे ज़्यादा कुछ मतलब ज़्यादा एकदम क्वालिटी नहीं लाया है उसमें। ये हर फ्लावर थोड़ा सा मतलब इसको चौकोर बना दिया, ये देखो। ठीक है, तो अभी हम चलते हैं बी हाइव की तरफ, जहां हमें जाना था, जो हमारा इम्पोर्टेंट काम था आज का। तो सबसे पहले हम चलते हैं बी हाइव की तरफ, और मैं उसको भी भूल गया क्योंकि ये Texture Pack की वजह से ये जो ट्रीज़ है ना, इनने ढक लिया है नीचे का हिस्सा। फिर भी ये रहा, ये रहा हमारा बी हाइव। तो तीसरा जो मोड है ना, मैं आपको वो बताने वाला हूँ और वो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़े आने वाले हैं। इसके अंदर हम ना एंडरपर्ल फेंकेंगे, तो ये गया। और फ्रेंड हम हैं इस हाइव के अंदर। हाँ ये कितना इंटरेस्टिंग है, देखो ये पूरा हाइव है और यहाँ पर आपको ढेर सारी बीज मिल जाएंगी। और ये रिलोड नहीं हो रहा है Texture Pack के साथ, यहाँ पे लाइटें भी नहीं है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कुछ लाइट लगाकर यहाँ पर। और ये देखो यहाँ पर ना तीन तरह के ब्लॉक हैं, तो हम पहले तोड़ते हैं, मुझे भी स्पेशली नाम नहीं याद है उसका। तो पहला कौन सा है, पहला है पोरस हनीकॉम्ब ब्लॉक, मतलब खाली, हाँ I think. और उसके बाद है ये फील्ड वाला, आ, ये हनीकॉम्ब, ये डायरेक्ट हनीकॉम्ब है, ठीक है ना। तो एक ये ब्लॉक है, एक ये ब्लॉक है और एक ये वाला ब्लॉक है, आ, ये वाला, ठीक है। ये तीसरा ब्लॉक है हनीकॉम्ब ब्लॉक, ठीक है। तो ये तीन तरह के ब्लॉक यहाँ पर मिलते हैं। और देखिए ना यहाँ पर आपको ढेर सारा मिल जाएगा। यहाँ वाटर भी है, कुछ नहीं, इन्हें लैंड को चेंज करके और ऐसा प्रिटेंड कर दिया और बहुत अच्छा बनाया। वैसे जो भी बनाया ना बहुत अच्छा लगा मुझे। अभी क्या ये Texture Pack चल रहा है ना, इसकी वजह से ना यहाँ पर इतना अंधेरा है, नहीं तो इसको नॉर्मल मोड में जब यूज़ करें ना तो इतना मज़ा आता है, पूरा खाली दिखता है ये। और यहाँ आप खूब घूम सकते हो, जो करना है करो, और बहुत बड़ा है, ख़त्म अलग नहीं होता है। तो इससे बाहर निकलने का तरीका तो अभी भी मैंने नहीं सीखा है, बट ना मेरे को एक ही तरीका आता है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो अभी हम क्या करेंगे, हम चलेंगे सबसे ऊपर और बच गए, ठीक है। ये सबसे ऊपर है हम, और यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर हाइट तक गड्ढा खोदते जाएंगे ऊपर तक, जितना ये हाइट का होगा, और वो ना हमें बाहर निकाल देगा। तो चलिए खोदना शुरू करते हैं। ए चौथा ब्लॉक और है यहाँ पर, चौथा ब्लॉक है यहाँ पर हनी ब्लॉक। सीधे आपको हनी ब्लॉक्स मिल जाएंगे। ये तो मैं रख लेता हूँ, ये बहुत काम के हैं।
ओ शायद से मुझे लगता है कि ये हनी ब्लॉक्स जो है ना ये बहुत रेयर है, ऐसा मुझे लगता है। चलो तो एक दिन ढूंढेंगे, अभी यहाँ से बाहर चलते हैं हम। तो फ्रेंड मेरी डेथ हो चुकी थी और मैं बाहर निकल के नहीं आया, बट मैंने देखा है उसमें से सबसे ऊपर से बाहर निकल जाते हैं ना, तो वहाँ से हम पता नहीं कहीं और पहुँच जाते हैं। वहाँ से एग्जैक्ट बाहर निकलना तो मुझे अभी भी नहीं पता चला है कि कैसे निकलना है, बट एक दिन ढूंढ लूँगा मैं। तो फ्रेंड कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मुझे नए आइडियाज़ देखिए मैं किस टॉपिक पे इस Minecraft में बनाऊं प्लीज़। और आज के लिए बस इतना ही, सो गुड बाय।